जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh Foji. दोस्तों आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि एक जवान 10वीं पास से या 12वीं पास से एक force के अंदर भर्ती हो गया, चाहे वो कांस्टेबल से रैंक से भर्ती हुआ हो, चाहे वो हेड कांस्टेबल रैंक से भर्ती हो, यानी कि जिस रैंक से आप भर्ती हो उसके लिए आपको योग्यता 10वीं या 12वीं पास ही चाहिए थी, लेकिन आपने ग्रेजुएट कंप्लीट कर रखी है, आपने पोस्ट ग्रेजुएट कंप्लीट कर रखी है, तो उस आपकी जो डिग्री है ग्रेजुएशन की या पोस्ट ग्रेजुएट की, उस डिग्री का आपको क्या फ़ायदा मिलेगा। तो force के अंदर क्या होता है कि प्रत्यक्ष रूप से अप्रत्यक्ष रूप से आपको उस डिग्री के फ़ायदे मिलते हैं। कुछ फ़ायदे आपको पता रहते हैं, कुछ का आपको पता भी नहीं चलता। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी मिलेगी। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, ताकि इसमें कोई भी वीडियो पोस्ट करूं वो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों अगर अभी हम बात करें ऐसे फ़ायदे जिनका हम सबको पता है, तो वो होता है कि जैसे आप कांस्टेबल से भर्ती हुए किसी भी force के अंदर और आप 10वीं पास की आपने मार्कशीट लगाई लेकिन आप ग्रेजुएट हैं, तो आपको सबसे पहला फ़ायदा तो ये होगा कि कोई भी एलडीसी वैकेंसी निकलती ग्रेजुएशन लेवल की तो आप उसको एग्ज़ाम दे सकते हैं। जैसे आप कांस्टेबल से सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम दिया, ग्रेजुएशन लेवल का होता है तो आप सब इंस्पेक्टर बन गए, तो ये वो फ़ायदा ही सबको पता है, जो नहीं पता उनको पता चल गया होगा। इसके बाद में आप सब इंस्पेक्टर बने, सब इंस्पेक्टर के बाद में असिस्टेंट कमांडेंट बन गए, एलडीसी एग्ज़ाम दे, क्योंकि आप ग्रेजुएट थे। ये फ़ायदा सिर्फ ग्रेजुएट बंदे को मिलता है, टेन प्लस टू या टेंथ पास को ये फ़ायदा नहीं मिलता। इसके बाद में कुछ फ़ायदे ऐसे होते हैं कि जिनका हमें मिल भी जाता है वो फ़ायदा, उनका हमें पता भी नहीं चलता कि फ़ायदा हमें अपनी डिग्री का फ़ायदा मिला है। तो इसमें जब अगर हम फ़ायदे की बात करें तो आपको मैं बताता हूँ, एग्जाम्पल के साथ आपको समझाऊंगा कि सभी पैरामिलिट्री फोर्सेज से डेपुटेशन के लिए जैसे एनआईए हो गया, सीबीआई हो गया, सीआईडी हो गया, इसके अलावा स्टेट पुलिस हो गई, इसके अलावा जैसे नेशनल पुलिस अकेडमी हो गई जहाँ पे आईपीएस वगैरह ट्रेनिंग चलती है। ऐसी जगह पे क्या होता है कि सभी force से जवान डेपुटेशन पे ले जाते हैं, 5 साल, 7 साल, 4 साल, जिसका कोई अच्छा लिंक होता है तो ज़्यादा लंबे समय के लिए भी डेपुटेशन पे चला जाते हैं। तो सभी force से जब इनका सिलेक्शन होता है जवानों का, तो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए मान लो किसी भी प्रकार के आधार बना लिया जाता है कि इस आधार पर सिलेक्शन प्रोसेस होना है। तो जैसे डिपार्टमेंट से 50 वैकेंसी है और फाइनल सिलेक्शन में मान लो 60 आदमी हो गए। अब उस 60 में से अगर 50 को सिलेक्ट करना है तो उसमें एज क्राइटेरिया देखेंगे भी, एज का क्या, एज कम ज़्यादा का भी ले लेते हैं। उसके अलावा आपकी एजुकेशन, ये जो एजुकेशन का जो फ़ायदा है ना ये वहाँ पे मिल जाता है। अगर एक जवान टेन प्लस टू है और एक जवान ग्रेजुएट है तो उस टेन प्लस टू जवान को कम वरीयता दी जाएगी, जो ग्रेजुएट बंदा है उसका सिलेक्शन जल्दी हो जाएगा। ये फ़ायदे ऐसे होते हैं कि इन फ़ायदों का हमें पता नहीं चलता, जब हमारा सिलेक्शन हो जाता है तो हमें नहीं पता रहता कि हमारा सिलेक्शन किस बेस पे हुआ है। लेकिन ऐसा होता है कि मान लो एक 10 वैकेंसी आपकी ज़्यादा हो रही है, 50 आदमी लेने या मान लो 10 ही आदमी लेने हैं और फाइनल सिलेक्शन तक, फाइनल प्रोसेस तक 15 आदमी पहुँच गए, तो उसके अंदर आपकी पढ़ाई मायने रखेगी। अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आपको पहले वरीयता दी जाएगी, आपका सिलेक्शन उसमें हो जाएगा। इसके अलावा अब मान लो यूनाइटेड नेशन के अंदर, संयुक्त राष्ट्र संघ के अंदर सभी पैरामिलिट्री फोर्सेस से जवान जाते हैं, चाहे वो crpf हो, bsf हो, आईटीबीपी हो, एसएसबी हो, सभी फोर्स से यूनाइटेड नेशन के अंदर जाते हैं। किसी न किसी देश के अंदर एक साल के लिए सेवा देने के लिए फोर्स से जवानों का सिलेक्शन होता है, उसके लिए भी सिलेक्शन प्रोसेस चलती है। लास्ट में जब फाइनल मेरिट लिस्ट निकलती है तो उसके अंदर भी जो बोर्ड होता है उस बोर्ड पे डिपेंड करता है कि वो बोर्ड किस आधार पर लेता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि बोर्ड अपने हिसाब से ये भी देखता है कि यार बंदा विदेश जा रहे हैं, मान लो इस 50 बंदे हमें सिलेक्शन करने हैं, लास्ट प्रोसेस में 70 बंदे बच गए और सभी के जैसे मार्क्स बराबर सेम वगैरह हो रहे हैं, तो इन बंदों में जो बंदा ग्रेजुएट है इसको हमें वरीयता देनी चाहिए और इसको फाइनल सिलेक्शन कर देना चाहिए। उस चीज़ों का हमें पता नहीं चलता और उसमें हमारा सिलेक्शन हो जाता है। तो ये फ़ायदे होते हैं हमारी पढ़ाई के। इसके अलावा जैसे फोर्स के अंदर एक कांस्टेबल ट्रेड्समैन से भर्ती है, वो ड्राइवरी में जाना चाहता है, एक जीडी का जवान है, हम crpf की बात करें तो जैसे आर्मोर वगैरह बनते हैं या पीटीआई कोर्स उसी प्रकार का जैसे से होते हैं, उसके अंदर अगर आपको जाना है तो जैसे एक यूनिट के अंदर 2 या 3 जवान हो गए और अगर एक यूनिट की एक ही वैकेंसी है तो उसके अंदर कोई टेस्ट होता नहीं है। तो कमांडेंट, बहुत से कमांडेंट ऐसे होते हैं कि यार जैसे ये इस पोस्ट के लिए एक पढ़ा लिखा अगर जवान जाए तो बेस्ट रहेगा, तो 10वीं पास जवान की बजाय जो ग्रेजुएट बंदा है उसको वहाँ पे फ़ायदा मिल जाता है। तो दोस्तों ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएट के प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से इस प्रकार से फ़ायदे हो जाते हैं। मैंने आपको उदाहरण के साथ में समझाया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय हिंद।